हेलो बच्चों, हेलो हेलो हेलो, कैसे हैं आप सब? तो आ जाइए बच्चों, आ जाइए। आप सभी का यार बहुत बहुत स्वागत है Doubtnut के इस मंच पर जिसका नाम है Doubtnut NEET। आ जाइए जी, आ जाइए। गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हो यार आप सभी? फटाफट से सभी बच्चे क्लास को ज्वाइन करें, बढ़िया से आज के लेक्चर को देखें, बढ़िया से सारी बातों को क्लियर करें। गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग शमशाद रजा जी, हेलो जी, हेलो हेलो बच्चों, हेलो, कैसे हो आप सभी? जेक्स गुड इवनिंग बेटा, Ahmad ji, Komal good evening, Pratibha good evening, good evening बेटा, गुड इवनिंग, कैसे हो? राधे राधे बेटा, आ जाइए। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। हेलो जी, hello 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 बच्चों, कैसे हो यार आप सभी? गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। हेलो जी, हेलो NEET वाला, मुस्कान, विकास, विनय, आ जाओ जी, आ जाओ, कैसे हो आप सभी यार? तो बच्चों आज हम लेकर आए हैं एक और नया चैप्टर जिसके आज हम वापस से लगाने वाले हैं बहुत सारे प्रश्न, या मैं कहूं पिछले 20 सालों के प्रश्न हम लगाने वाले हैं, जिनको बढ़िया से देखेंगे, बढ़िया से हम क्लियर करेंगे। गुड इवनिंग बच्चों, good evening, good evening, good evening, कैसे हो यार आप सभी? हेलो, सब एकदम बढ़िया, एकदम फर्स्ट क्लास। तो फटाफट से इस क्लास को शेयर कर दीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, बढ़िया से अपने सभी दोस्तों को बता दीजिए कि हाँ भाई सर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। अपने सारे ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए, बढ़िया से आग लगा दीजिए। गुड इवनिंग बेटा, बिल्कुल ये क्लास लाइव चल रही है, एकदम लाइव है। ओके, बाकी ऑर्गेनिक का भी लेकर आएंगे, चिंता मत करो। रूपी रू, रूपाली जी टेंशन ना लो, सब होएगा। हेलो जी, hello Preeti Thakur, Saloni, Mahendra, Rachna, good evening बेटा। अजय पाल, विशाल, बादल, रानी, आ जाओ जी, आ जाओ। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सब एकदम बढ़िया हैं? हाँ जी, तमन्ना जी गुड इवनिंग बेटा, आप जेई वाले हैं, बहुत बढ़िया। आ जाइए जी, आ जाइए। Thank you बेटा, thank you यार, thank you, thank you बेटा। ओके, हाँ जी, फुल सिलेबस मॉक टेस्ट भी लेकर आएंगे, टेंशन ना ले, सब कुछ होएगा, सब कुछ होएगा, सब कुछ मिलेगा, ठीक। आपके एग्जाम से पहले आपको सब तरीके से परिपूर्ण किया जाएगा, इसकी हम बहुत अच्छी तरीके से प्लानिंग भी कर रहे हैं और कर भी रहे हैं। ओके, आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर बच्चों, जिसका नाम है यार विलयन। आज बच्चों हम विलयन वाले चैप्टर के बारे में अच्छे से बात करेंगे और अच्छे से यहां पर पिछले 20 सालों के आए हुए PYQs हम लगाएंगे। तो आप सब बच्चे बढ़िया से आज का लेक्चर भी पूरे मेहनत से देखना, हर एक क्वेश्चन को अच्छे से हेल्प सोल्व करना और बढ़िया से हर एक क्वेश्चन को कंप्लीट कैसे करना है उसका प्रोसेस समझना, क्योंकि जब आपके पेपर में आएगा बेटा तो आज का लेक्चर बहुत ज्यादा आपके लिए अहमियत रखने वाला है।
तो गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग यार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो सब बच्चे क्या तैयार हो बच्चों आज का इस लेक्चर को देखने के लिए, बढ़िया से आज के सेशन को बहुत ही अच्छा बनाने के लिए? तो सब बच्चे क्या तैयार हैं? हाँ या ना? बेटा जी अब केप गई, ठीक। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग बादल जी, हाँ या ना? कर लोगे बेटा, अगर आप ढंग से पढ़ोगे तो बढ़िया से NEET क्वालिफाई कर लोगे। तो एक बार मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ कि यार सब बच्चे तैयार हो, एक बार आग लगा दो कमेंट बॉक्स में कि सर बिल्कुल तैयार हैं। बढ़िया से आज हम इस चैप्टर को भी कंप्लीट करेंगे, बढ़िया से बढ़िया क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं, और अगर आप वैसे क्वेश्चंस बढ़िया से लगा लेते हैं बच्चों तो यकीन मानिए आप अगले साल जो अभी इस साल जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आने वाले हैं वो भी लगा लोगे। तो ये वो प्रश्न है बच्चों जो आपके पिछले सालों के दौरान एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो तैयार है? तो चलिए चलिए बच्चों, आपकी स्क्रीन पर आज की क्लास का पहला प्रश्न जो कि ये रहा। बताइए बच्चों, डोल्टन के आंशिक दाब, दाब के नियम के लिए कौन सा एक सही गणितीय समीकरण नहीं है? यहां पर आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, उसमें से आपको बताना है ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि डोल्टन के नियम के अनुसार नहीं है सही। हाँ जी, जो कि डोल्टन के नियम के ऊपर आधारित नहीं है आंशिक दाब के। बताइए जी, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? बताइए, बढ़िया से मेहनत करो बच्चों, क्योंकि यार तुम्हें सेलेक्ट होना है। जिस एग्जाम की तुम तैयारी कर रहे थे ना, जो तुमने सोचा था कि आगे चल करके मेरे को डॉक्टर बनना है, तो उस एग्जाम की, उस डॉक्टर बनने के लिए तुम्हें एक एग्जाम देना है जिसका नाम है NEET, जो कि तुम्हें क्लियर करना है किसी भी हाल में। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बढ़िया से सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में जवाब दें बढ़िया से, क्योंकि यार आपको यह पूरा हफ्ता बढ़िया से मैं फिजिकल Chemistry लगवाने वाला हूं। तो जिन बच्चों की डिमांड थी कि सर फिजिकल Chemistry कब से लेकर आ रहे हो, तो बच्चे मैं एक चैप्टर पहले करवा चुका हूं मोल कॉन्सेप्ट, उसके बाद मैं विलयन वाला चैप्टर लेकर आया हूं। तो यार यहां पर क्वेश्चन ये था कि डोल्टन के आंशिक दाब, तो डोल्टन के आंशिक दाब का नियम क्या होता है? डोल्टन के आंशिक दाब के नियम के अनुसार यह होता है कि मिश्रण का कुल दाब उसमें उपस्थित प्रत्येक अवयवों के आंशिक दाबों के योग के बराबर होता है। क्या यार ये डोल्टन का नियम है? हाँ या ना? बिल्कुल, ये तो डोल्टन का नियम है। ओके, और अगर हम बात करें यहां पर ये P1, अगर मैं क्या करूं आयतन फिक्स कर दूं तो P1 बराबर PV बराबर क्या nRT आप जानते हो। अगर आप यहां पर ध्यान से देखोगे, अगर P1 हो और मोल N1 हो तो यहां पर N1 RT, और अगर आयतन फिक्स कर दूं तो बस केवल तीन अलग अलग गैसें ले लो जिनके मोल N1 हो, N2 हो, N3 हो और एक ही पात्र में बंद हो, तो सबका आयतन पात्र का आयतन, बस मोलों की संख्या अलग अलग। तो यार यहां पर भी ये दोनों क्या है, डाल्टन के नियम के अनुसार सही है। और एक और यहां पर ये समीकरण जो आंशिक दाब होता है बेटा, जो आंशिक दाब होता है किसी भी गैस का, ठीक है, मिश्रण में, तो वो किसके बराबर होता है, वो होता है उसके मोल प्रभाज और कुल दाब के बराबर और कुल दाब के गुणनफल के बराबर। ये भी सत्य है। और जबकि यहां पर सेकंड एक्सप्रेशन ये किसका है, राउल्ट का है, ये राउल्ट का नियम है बच्चे। यहां पर ये जो पी नोट लिखा हुआ है ये शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब है जो कि राउल्ट का है, ये डाल्टन का नियम नहीं है। तो यहां पर इसका सही आंसर होगा option number दो, ऑप्शन नंबर दो। आर क्या है बेटा, गैस नियतांक, पीवी बराबर एनआरटी नहीं जानते आप, ओके। तो यार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था जो कि 2022 में आया हुआ था। क्या अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप नहीं कर सकते क्या? बढ़िया से कर सकते हो, अच्छे से कर सकते हो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आए हुए हैं। अगला प्रश्न बच्चों, हाँ जी, एक और बहुत ही सिंपल फिजिकल Chemistry के क्वेश्चन हमें ऐसे लगते हैं कि सर ये तो वाकई में बहुत टफ होगा, इसकी लैंग्वेज बहुत बड़ी बड़ी है, सर हमें क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, लेकिन अगर आप हल करेंगे अच्छे से तो क्लियर कर लेंगे बच्चों। 250 ml पानी में 10 ग्राम ग्लूकोज को घोल करके निम्न घोल तैयार किया गया है, जिसका प्रेशर क्या है बेटा, P1। Okay, अब अगला 10 ग्राम यूरिया को 250 ml पानी में घोला गया है, जिसका जो ये परासरण दाब है बेटा वो P2 है, और 10 ग्राम सुक्रोज को 250 ml पानी में घोला गया है, जिसका परासरण दाब P3 है। 250 ml हमारे पास विलयन है, एक बारी उसमें 10 ग्राम ग्लूकोज घोला गया, एक बार उसमें 10 ग्राम यूरिया घोला गया और एक बार 10 ग्राम सुक्रोज घोला गया। तो आपको बताना है कि यहां पर परासरण दाब के घटते क्रम में उनकी क्या क्या वैल्यू होगी, कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, अगर आपने इस क्वेश्चन को ढंग से समझ लिया है तो बढ़िया से कर भी सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है बेटा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अच्छे से आप लगा सकते हैं इसके सारे ऑप्शंस को अगर ढंग से पढ़ेंगे तो। हाँ जी, खुशी, एनएनसी, बताइए बच्चों क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छे से आप ट्राई करो, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ क्लियर होएगा, सब कुछ समझ में आएगा। हाँ जी भैया जी, जनता बोल रही है sir B, option B, option B 60% बच्चे ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं भैया, 60% बच्चे ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं। देखते हैं क्या यार बहुमत की सरकार बन पाएगी या नहीं बनेगी। तो जरा देखो ध्यान से, हमारे पास तीन अलग अलग यहां पर Solution है। एक है 10 ग्राम ग्लूकोज, 10 ग्राम ग्लूकोज ये किसमें लिया हुआ है, ये लिया हुआ है 250 ml, फिर सेम उसी तरीके से 10 ग्राम आपने क्या लिया बेटा, यूरिया लिया, ये भी 250 एम एल में है, 250 एम एल विल, विलयन में है। और अगला 10 ग्राम हमने क्या लिया है, सुक्रोज लिया है। ओके, तो यह भी किसमें है, 250 एम एल में ही है। तो यार देखो विलयन का आयतन आपको फिक्स दे रखा है, पदार्थ की मात्रा फिक्स दे रखी है। ओके, तो जरा देखो ध्यान से, इसका परासरण दाब दिया हुआ है P1, इसका परासरण दाब दिया हुआ है P2, इसका परासरण दाब दे रखा है P3। तो जरा अगर आप यहां पर ध्यान से सुनोगे बच्चों, क्या आप जानते हैं पाई बराबर, क्या आप जानते हैं पाई बराबर CRT, परासरण दाब का व्यंजक, चूंकि हम जानते हैं ना पाई बराबर CRT। और अगर मैं थोड़ा सा इसको खोल के लिखूं, C क्या है, सांद्रता है। सांद्रता क्या होती है, मोल्स पर लीटर, ग्राम में मात दिए गए मोल बटे विलयन का आयतन गुणा RT। हाँ या ना? थोड़ा सा अगर मैं इसको खोल के लिखूं, मोल कैसे ज्ञात करते हैं, ग्राम में भार बटे अणुभार, तो ग्राम में भार स्मॉल डब्ल्यू मान लिया, अणुभार कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल एम डब्ल्यू मान लिया। ओके, आयतन क्या है, वी, और यहां पर आर गुणा टी। तो इसको अगर मैं ध्यान से देखूं यहां पर, तो वन अपॉन एम डब्ल्यू ये अलग निकाल लिया, W R T upon V. जरा देखो ध्यान से, घोला गया पदार्थ W, उसकी सब मात्रा सेम सेम है, 10 ग्राम 10 ग्राम 10 ग्राम, आर गैस नियतांक कांस्टेंट है, टेम्परेचर भी फिक्स है और आयतन भी फिक्स है, सबका आयतन फिक्स है। तो जरा देखो ध्यान से, परासरण दाब और यहां पर अणुभार में संबंध क्या आया, व्युत्क्रमानुपाती का। तो यार हमने यहां पर यह देखा कि जिसका अणुभार ज्यादा होगा उसका परासरण दाब कम होगा, जिसका अणुभार ज्यादा उसका परासरण दाब कम। अब हमें दे रखा है ग्लूकोज, ग्लूकोज का अणुभार होता है बेटा 180 ग्राम पर मोल, ठीक है, ये होता है 180 ग्राम पर मोल, ठीक है, ग्लूकोज का। और यूरिया का अगर हम बात करें, इसको जब आप हल करोगे तो ये आएगा बेटा 60 ग्राम पर मोल। ओके, हाँ जी। और सुक्रोज, सुक्रोज का सूत्र होता है यहां पर सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, तो इसका जो अणुभार आता है बेटा जी वो आएगा यहां पर 342 ग्राम पर मोल। तो आप यहां पर सिंपल समझ पा रहे हो, सिंपल समझ पा रहे हो कि सर जो हल्का होगा, जिसका अणुभार कम होगा, उसका परासरण दाब ज्यादा होगा, हाँ या ना। तो पहले का परासरण दाब P1 दे रखा है, दूसरे का P2 दे रखा है और इसका P3। तो यूरिया सबसे हल्का है इन तीनों में, तो P2, क्या P2 का मान सबसे ज्यादा होगा, फिर उससे भारी 180, फिर आ जाएगा P1 और सबसे लास्ट में आ जाएगा P3। तो I hope आप सभी बच्चे यहां पर आराम से समझ गए होंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है बेटा, जो बच्चे 60 परसेंट बच्चे इसका जवाब दे रहे थे यार ऑप्शन नंबर बी क्या सोच के दे रहे थे बेटा? बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, कुछ ज्यादा आपको कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं ना यार। यहां पर आप सीधा पाई बराबर सीआरटी सूत्र जानते हो, उसमें सारी चीजों को समझो बढ़िया से कि यार यहां पर दिए गए जो घोली गई मात्रा है वो भी सेम है, आयतन भी सेम है, और बाकी ये आरटी तो कांस्टेंट होता ही है, अणुभार जिसका अणुभार ज्यादा उसका परासरण दाब कम, तो ऑप्शन नंबर फोर क्लियर हो गया क्या? बहुत सिंपल प्रश्न था बेटा, जो भी पूछा गया था आपके NEET 2022 में, ठीक, बहुत सिंपल प्रश्न है। अगला प्रश्न एक ये NEET 2021 में पूछा गया था। मेरा सही है, जिनका सही है बहुत बढ़िया, जिनका गलत है भाई तुक्के क्यों मार रहे हो यार। ऐसे प्रश्न बहुत आसान होते हैं। फिजिकल का आपने ये क्वेश्चन देखा, इसकी लैंग्वेज पढ़ने में आप खो गए होंगे, ठीक है, आसान क्वेश्चन होते हैं। ये वाला प्रश्न देखो, एक आठ ग्राम विद्युत अनअपघट्य विलायक विलय एन ऑक्टेन के 114 ग्राम में घोला गया है, इसका वाष्प दाब 80 परसेंट तक घट जाए तब विलय का मोलर द्रव्यमान होगा। बताओ, एन ऑक्टेन का मोलर द्रव्यमान दे रखा है इन्होंने 114 ग्राम पर मोल। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, आप इन क्वेश्चंस को लगाइए क्योंकि ये वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। तो अगर आप एग्जाम के लिहाज से प्लानिंग कर रहे हो तो बढ़िया रहेगा। बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर एग्जाम में इस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। भाई देख ले, ये तुम्हारे सामने आया हुआ प्रश्न है। हाँ बताओ कैसे हम हल करेंगे इस क्वेश्चन को, थोड़ा टाइम ले लो आप अच्छे से। वापस से जनता 40 परसेंट जा रही है भैया ऑप्शन नंबर बी के साथ। रिया कुमारी जी सर आप केप में ज्यादा अच्छे लगते हैं, कोई बात नहीं बेटा, अगली बारी केप पहन के आ जाएंगे। हाँ जी बताओ आप इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सही क्वेश्चन है, अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। हाँ जी बोलो बच्चों क्या होगा इसका आंसर। अच्छे से सोचो यार संजय, भावना, प्रदीप, क्योंकि जितना बढ़िया आप अच्छे से आंसर देंगे ना उतने ज्यादा चांस है आपके सेलेक्ट होने के। यार विलयन वाले चैप्टर हर साल इसका एक क्वेश्चन आता ही आता है, पक्का है, हर साल एक क्वेश्चन आता है, पक्का है। जरा देखो ध्यान से करना कैसे है यार। एक आठ ग्राम विद्युत अनपघट्य दे रखा है एनोक्टेन, वाष्प दाब घट जाता है, इस लाइन से सोचो, वाष्प दाब घट गया तो वाष्प दाब में कमी हो गई, वाष्प दाब में अवनमन, तो हमें वाष्प दाब में अवनमन वाला सूत्र लगाना है। सबसे पहली बात तो ये, हमें क्या करना है, वाष्प दाब में अवनमन वाला सूत्र लगाना है। क्या लगाना है, वाष्प दाब में अवनमन वाला सूत्र लगाना है। तो चूंकि हम जानते हैं delta P upon P naught बराबर क्या होता है? वाष्प दाब में अवनमन का सूत्र होता है कि वाष्प दाब में अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। यस और नो? क्या तुम यार ये क्वेश्चन जानते हो, वाष्प दाब में अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है कि नहीं होता? वाष्प दाब में अवनमन 80% तक हो गया, मतलब 80% तक वाष्प दाब के मान में कमी आ गई। ओके, तो यार बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, आप अच्छे तरीके से यहां पर कर सकते हो। तो देखो ध्यान से, पी नोट शुद्ध अवस्था में, शुद्ध अवस्था में अगर मान लो वाष्प दाब 100 था तो 80% घट गया, मतलब 80 कम हो गया, 20 रह गया पहले के मुकाबले में। अगर पहले 100 था तो बाद में कितना रह गया, 80% घट गया, तो 100 माइनस 80 कर देंगे क्या यार? सिंपल सी कैलकुलेशन है, ज्यादा कोई दिमाग लगाने की बात है ही नहीं। अब यहां पर एक्स विलेय, विलेय कौन है? 8 ग्राम विद्युत अपघट्य घोला गया 114 में। अब यार जरा देखो ध्यान से, 8 ग्राम और 114 में अगर हम बात करें तो मोल कैसे निकालते हैं? मोल निकालते ना बेटा विलेय के मोल, विलेय के मोल मान लो मैंने स्मॉल एन मान लिए, विलेय के मोल मैंने क्या मान लिए, स्मॉल एन, और विलायक के मोल मैंने मान लिए कैपिटल एन, तो ये विलेय के मोल बटे कुल मोल आ गए। अब जरा देखो ध्यान से, यहां पर हमारे पास जो विलेय बहुत कम मात्रा में विलायक की तुलना में, तो हम यहां पर यह देख सकते हैं क्या, चूंकि स्मॉल एन बहुत कम होगा कैपिटल एन के मुकाबले, क्यों? क्योंकि बहुत तनु विलयन है, तनु विलयन है तो क्या हम ये बोल सकते हैं यार capital N plus small N का मान एन के ही बराबर आएगा, अप्रोक्सीमेशन मेथड अति तनु विलयनों के लिए। तो यार क्या मैं इसकी जगह एन प्लस एन की जगह केवल कैपिटल एन लिख दूं, अब मेरा सारा काम हो जाएगा। तो जरा देखो ध्यान से, ऊपर 100 माइनस अस्सी बटे सौ अगर आप करोगे बेटा जी तो क्या पॉइंट टू आएगा, क्या यहां पर पॉइंट टू आएगा बच्चे? अब जरा देखो ध्यान से, मेरे को क्या क्या विलेय के मोल, विलेय के मोल कैसे निकालते, ग्राम में भार बटे अणुभार, विलेय का मोलर द्रव्यमान वही हमसे पूछ रहा है। तो ग्राम में भार कितना दे रखा है, 8 ग्राम बटे अणुभार मतलब एम डब्ल्यू, ठीक है, ये तो विलेय के मोल हो गए, बटे कैपिटल एन विलायक के मोल, विलायक क्या दे रखा है, ऑक्टेन दे रखा है, 114 ग्राम उसका ले रखा है और उसका अणुभार भी कितना है 114, तो ग्राम में भार 114, अणुभार 114, ओहो भैया तो कैंसिल आउट हो गया, ये तो कैंसिल आउट हो गया। तो क्या यार मेरे पास अणुभार आ जाएगा, क्या मैं मेरे पास यहां पर अणुभार आ जाएगा? क्लियर हो गया।
समझ में आ गया? कहीं कोई मिस्टेक विस्टेक तो नहीं हो गई अपन से, ठीक है। यहां पर क्या आ जाएगा, ये हमारे पास अणुभार आ जाएगा, आठ ग्राम हो गया, सौ माइनस अस्सी बटे यहां पर ये कर दिया हमने, अच्छे से कैलकुलेशन लगा दिए। ओके, तो यार हमारे पास ये हो गया, बिल्कुल सही हो गया। अब जरा देखो ध्यान से, पॉइंट हटा दो, नीचे एक जीरो लगा दो, दो से दस छमछम होएगा बेटा पांच बार, आठ पंजे चालीस, तो मोलिकुलर वेट कितना आ गया भैया, चालीस आ गया, तो चालीस ग्राम पर मोल आ जाएगा इसका आंसर। तो क्या ऑप्शन नंबर ए चमका या नहीं चमका? क्लियर हो गया। तो बहुत ही सिंपल है, अच्छे से यहां पर कर सकते हो, पूरी कैलकुलेशन आपके सामने बढ़िया से हो जाएगा यार। तो तुक्के मत लगाओ बेटा, अगर बाई चांस आप तुक्के लगा रहे हो तो अब मत लगाना, ठीक। संजय जी, कुलदीप, देखो ध्यान से फॉर्मूला देखो, आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो, वही चीजें आपको बताते जा रहा है कि कैसे कैसे आपको क्या करना है। और अगर मान लो आप इसको नगण्य न मानते ना तो थोड़ी आपकी कैलकुलेशन बड़ी हो जाती, कैलकुलेशन बड़ी हो जाती और फिर इसको सोल्व करते, आंसर 40 के आसपास ही आता, तो 40 के आसपास तो हम 40 आंसर टिक कर देते। तो सरल है। अगला प्रश्न, बेंजीन का हिमांक, बेंजीन का हिमांक में अवनमन इतना है, बेंजीन में एक वैद्युत अनपघट्य विलेय 0.07 मोललता वाले विलयन का हिमांक में अवनमन क्या होगा? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है जो कि 2020 में पूछा गया था। हाँ जी बताओ जी, बताओ यार क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत ही सिंपल है, अच्छे से आप कंप्लीट कर सकते हो इस क्वेश्चन को। बताइए बच्चों, बहुत सिंपल प्रश्न है, बढ़िया से करना है और दबा के लाइक करना है बच्चों आपको। हाँ जी, फॉर्मूला याद नहीं हो रहा है यार, फॉर्मूला तो याद करना पड़ेगा ना बेटा, दो दस दिन बाद तेरा पेपर है और तू बोल रहा है मेरे को फॉर्मूले याद नहीं है, तो कैसे करेगा? ये क्वेश्चन देख, बहुत हलवा प्रश्न है, थोड़ी सी इसकी कैलकुलेशन टफ हो सकती है लेकिन मेथड पूरा इजी है। ये चैप्टर ऐसा है, फॉर्मूला लगाओ आंसर पाओ, तेरे को घबराने की जरूरत नहीं है, सब कुछ तेरे को आएगा। देख ध्यान से, हिमांक में अवनमन स्थिरांक, तो केफ उसने खुद लिखा हुआ है कि भैया हमने आपको केफ दे रखा है, ठीक है। इसमें एक अनपघट्य घोला गया है जिसकी मोललता इतनी दे रखी है, ओके। तो आपको विलयन का हिमांक में अवनमन ज्ञात करना है। भाई ये तो क्लास ट्वेल्थ में आ जाते हैं इससे प्रश्न। डेल्टा टीएफ बराबर हम क्या जानते हैं, केएफ गुणा स्मॉल एम। कितने बच्चे हैं जो ये बात नहीं जानते हैं? मुझे लगता है कि सब जानते हैं, और अगर सब जानते हैं तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तो केएफ गुणा एम हो जाएगा, और अगर हम बात करें केएफ का मान दे रखा है हमें 5.12, और अगर हम यहां पर बात करें अगर हम बात करें मोललता हमें दे रखी है बेटा 0.078, बस इसको सोल्व कर लेना। अरे क्लियर हो गया, बस इसको आपको सोल्व करना है, आंसर आपके सामने चमक जाएगा। इसको जैसे ही आप हल करोगे, इसको आप आराम से सोल्व करके फिर देख सकते हो यार आंसर क्या बनेगा। ठीक है, इन दोनों की कैलकुलेशन करके आप बता दो क्या होएगा आंसर, वही आंसर है। हाँ जी, अरे यार पेपर में आप बढ़िया से ढंग से ट्राई करोगे, इजी वे में हो जाएगा। ठीक है, हाँ जी भाई, अधिकांश ज-, अधिकांश जनता बोल रही है कि सर इसका आंसर डी होगा। ठीक है, अधिकांश जनता बोल रही है कि इसका आंसर डी होगा। एक बार कैलकुलेशन कर लेना बेटा। ठीक है, सीधे क्वेश्चन से अच्छे से आप कर लोगे। ये 2020 में आया था, अगर आपके आप, अगर आपके पेपर में आएगा तो आपके बहुत फायदा होगा। देखो इस चैप्टर में से अणुसंख्यक गुणधर्म वाला टॉपिक पढ़ के जाना, राउल्ट का नियम पढ़ के जाना, वहीं से ज्यादा क्वेश्चन दिखेंगे तुम्हें। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी उसी पर आधारित, ये वाला क्वेश्चन भी उसी पर आधारित, ये वाला क्वेश्चन अब जरा देखो ध्यान से। यदि दो यौगिक, यदि दो यौगिक ए और बी के विलयन को मिलाने पर आदर्श विलयन से धनात्मक विचलन दर्शाता है तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? बताओ बच्चों, क्या आपने आदर्श विलयन पढ़ा हुआ है? उससे अगर कोई विलयन धनात्मक विचलन दर्शाता है तो क्या-क्या हो सकता है, बताइए बेटा। जीनियस बॉय, ईशा जी बताइए बेटा, निकिता, खुशबू, नेहा, कुलदीप, संजय, बोलो बच्चों। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है यार, आप आराम से कर सकते हो यार। तुम्हें डॉक्टर बनना है कि नहीं बनना है, एक बार मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ। क्या तुम बच्चे यहां पर इसलिए आए हो कि तुम्हें डॉक्टर बनना है? तुम बायोलॉजी, तुमने क्लास ट्वेल्थ में बायोलॉजी इसलिए ली क्योंकि तुम्हें आगे चल के डॉक्टर बनना है, हाँ या ना? किसी ने इसलिए ली क्या कि मेरे को आगे चल के नर्स बनना है? क्या तुम यहां पर इसलिए आए हो क्योंकि तुम्हें आगे चल के डॉक्टर बनना है? बेटा तुम्हारा मेन टारगेट क्या है? सर हम यहां पर सर बातें करने आए, सर मैं तो यहां पे सेटिंगबाजी करने आया हूं, सीधी बात है। या सर मैं तो बस ऐसे ही आ गया था, क्लियर हो गया, सर मेरे को अचानक से चलती हुई क्लास दिखी मैंने खोल ली। तुम सारे बच्चे यहां पर डॉक्टर बनने के लिए आए हो। अरे भाई आपके डॉक्टर बनने के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया है बेटा, तो आपको ये क्लास पूरे अच्छे तरीके से देखनी है कि यार अगर आज मैं पढ़ूंगा ना तो कल मैं बहुत अच्छी जाकर के पढ़ाई करूंगा, जहां के बाकी बच्चे सपना देखते हैं वो सपना मैं जी रहा होगा। फिर तू एक बार कॉलेज में चला जाएगा, फिर तेरे सपने और अलग हो जाएंगे कि यार मैं कॉलेज में आ गया, अब कॉलेज में मेरे को ये ब्रांच लेनी है, मुझे, मुझे कार्डियो का सर्जन बनना है, फिर अलग अलग तू मेरे को सर्जन बनना है, मेरे को ये करना है, मैं ऑर्थो का डॉक्टर बनूंगा, तो फिर अलग अलग सपने देखोगे। फिर तू, तुम सोचोगे कि मैं न्यूरो सर्जन बनूंगा, तो तुम्हारे सपने बदल जाएंगे। अभी तुम्हारा सपना है कि मेरे को NEET का एग्जाम क्रैक करना है, तो सपने के पीछे भागो, क्योंकि जब तक भागोगे नहीं ना भैया, पता नहीं लगेगा कब निकल जाएगा हाथ से। तो धनात्मक विचलन, धनात्मक विचलन दर्शाने वाले, अगर मान लो ए और बी को मिलाकर के हमने कोई मिश्रण बनाया है, ओके, तो यार यहां पर अगर हम बात करें, यहां पर अगर हम बात करें, क्या ए ए और बी बी के मध्य अंतर आणविक आकर्षण ए बी की तुलना में अधिक होता है? बिल्कुल सत्य वचन, ठीक है। और डेल्टा जी का मान क्या कभी जीरो होता है? यहां पर अगर हम बात करें डेल्टा वी मिक्स अगर जीरो हो जाए तो ये अगर हम बात करें न तो उष्माक्षेपी न उष्माशोषी, ये होता है बेटा किसकी निशानी? ये होती आदर्श प्रक्रम की निदाश, आदर्श जो आदर्श विलयन है, ठीक है। और अगर वी मिक्स जीरो हो जाए ये भी आदर्श में ही होता है, ठीक। और ए के आकर्षण बी बी के आकर्षण ये बराबर हो जाए ये भी आदर्श विलयन में ही होता है। तो यहां पर सिंपल सा आंसर होएगा इसका ऑप्शन नंबर ए कि भैया जी कि जो धनात्मक विचलन दर्शाते हैं उसमें ए ए के बीच में होने वाली अंतरक्रिया बीबी के बीच में होने वाली अंतरक्रिया एबी के बीच में होने वाली अंतरक्रिया से ज्यादा प्रभावी होती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न बच्चों, अगला प्रश्न, क्वेश्चन को समझो, बढ़िया से क्लियर करो, बहुत अच्छा प्रश्न है, आपको सारी बातें समझ में आएगी, क्लिक करनी चाहिए। पानी से संतृप्त हवा में वाष्प का मोल प्रभाज कितना दिया हुआ है? 0.02। यदि संतृप्त हवा का कुल दाब 1.2 एटीएम है तो शुष्क हवा का आंशिक दाब कितना होगा? हाँ या ना? तृप्ति, thank you बेटा, thank you. बढ़िया से अच्छे से क्लियर करो बच्चों, सारी बातें समझो, अच्छे से क्लियर होएगी, सब बातें क्लियर होगी बच्चों। बताओ जी बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन को समझो, पानी से संतृप्त हवा में, ठीक है, वाष्प का मोल प्रभाज इतना है, ठीक है, कि यार यहां पर हमारे पास एक पात्र है, इस पात्र को हमने ढका हुआ है, ठीक है, इस पात्र को हमने ढक दिया, यहां तक पानी पानी है, ओके। तो यार यहां पर जो ये वाष्प वगैरह बनी हुई है ना इसकी, इसके बारे में कुछ हमसे पूछ रहा है, इसमें जल की वाष्प भी है और हवा भी है। तो हमसे पूछ रहा है कि पानी से संतृप्त हवा में वाष्प का मोल प्रभाज, जो यहां पर एक्स वाष्प है बेटा, पानी की वाष्प, इसका मोल प्रभाज कितना है? 0.02। ओके, यदि संतृप्त हवा का कुल दाब, कुल प्रेशर हमें दे रखा है, कितना दे रखा है बेटा? 1.2 एटीएम। हाँ जी, शुष्क हवा का आंशिक दाब, यहां देखो ये पानी है तो हवा तो यहां पर है, हवा का आंशिक दाब हमसे पूछ रहा है, तो यार गैसीय अवस्था में मेरे को आंशिक दाब पूछ रहा है तो डोल्टन का नियम हम लगा सकते हैं ना, डोल्टन के नियम से, डोल्टन के नियम से गैसीय मिश्रण में किसी एक अवयव का जो आंशिक दाब है, किसका निकालना है मेरे को? शुष्क हवा का निकालना है, शुष्क हवा का निकालना है, वो किसके बराबर होएगा?
उसके मोल प्रभाज, उसके मोल प्रभाज गैसीय अवस्था में याद हो आपने वाई वाला फॉर्मूला लिखा होगा कि जलीय माध्यम में तो इसके विलयन में तो एक्स है और बाहर वाई ए, ऐसा कुछ पढ़ा होगा बेटा आपने। तो यहां पर वाई, यहां पर आ जाएगा आपका शुष्क हवा के मोल प्रभाज, ओके, गुणा पी टोटल, पी टोटल, बस ये सूत्र लगा लो। अब जरा देखो ध्यान से, वाष्प का बाहर कितना दे रखा है 0.02, तो यार यहां पर अगर हम बात करें, यहां पर इसको y लिख लेते हैं, y वाष्प, वाष्प अवस्था में वाष्प का मोल प्रभाज, तो यहां पर कितना होगा, वन माइनस कर दे क्या, क्या वन माइनस कर दे भाई, यहां पर बाहर वाष्प भी है और शुष्क हवा भी है, दोनों के मोल प्रभाज का योग एक होएगा। अगर इसके मोल प्रभाज 0.02 है तो वाष्प यहां पे शुष्क हवाई कितने हो जाएंगे, वन माइनस जीरो पॉइंट टू गुणा पी टोटल। तो अगर मैं इसको इधर हल कर देता हूं बेटा तो पी शुष्क हमारे पास आ जाएगा, शुष्क हवा का एक माइनस जीरो पॉइंट टू करोगे तो ये आ जाएगा पॉइंट नाइन एट, सही बोल रहा हूं, ठीक। और पी टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1.2। इसको आप हल करिए और आंसर पा लीजिए, इसको आप हल कर लीजिए जिसमें आंसर आ जाएगा बारह अट्ठे हो जाता है आपका छिन्नवे, हासिल लग जाएंगे नौ, बारह नम में हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ और ये हो जाएगा एक सौ सत्रह, ठीक है। तीन दशमलव बाद पॉइंट लगा दीजिए, 1.176 एटीएम, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो बहुत सिंपल सिंपल प्रश्न है बेटा, जो कि आपके पिछले सालों में आए हुए हैं, जो कि आपके डॉक्टर बनने के सपने में बाधा बने हुए हैं। यार आप डॉक्टर बनना चाह रहे हो और ये चीजें आपके बीच में आ रही है। अगर कोई काम हमारे बीच में बाधा बन रहा है तो हम उसको करने की सोचते हैं ना, हाँ है ना। आपने डेली लाइफ में देखा होगा कि यार अगर मैं स्कूल में होमवर्क करके नहीं ले गया तो टीचर मारेगा, पिटाई करेगा या कुछ भी करेगा, तो वो काम कर ले में भलाई है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं तो हम पढ़ेंगे इनको। अगला क्वेश्चन, वह मिश्रण जो क्वथनांक, उच्चतम क्वथनांक वाला स्थिर क्वाथी विलयन बनाता है वो होगा। बताइए बच्चों, प्रशांत सिंह जी बढ़िया से चलेंगे, टेंशन मत लो, हर एक क्वेश्चन को बढ़िया से बताऊंगा और अच्छे से उनके Solution बताऊंगा। हाँ जी बताइए। <coughs> Thank you thank you thank you बेटा, गलत हो गया कोई बात नहीं। वह मिश्रण जो उच्चतम क्वथनांक वाला स्थिर क्वाथी मिश्रण बनाता है, उच्चतम क्वथनांक वाला स्थिर क्वाथी मिश्रण कौन बनाता है? उच्चतम क्वथनांक वाला, अगर हम बात करें उच्चतम, उच्चतम क्वथनांक का स्थिर क्वाथी मिश्रण बनाता है, उच्चतम क्वथनांक का स्थिर क्वाथी मिश्रण बनाता है बेटा जो ऋणात्मक विचलन दर्शाते हैं, नेगेटिव विचलन दर्शाने वाले, ऋणात्मक विचलन दर्शाने वाले। याद है क्या राउल्ट का नियम? जो कि ऋणात्मक विचलन दर्शाएंगे वो इसका आंसर होएगा। तो बस आपको ये पता हो कि धनात्मक विचलन दर्शाने वाले क्या उदाहरण है, ऋणात्मक विचलन दर्शाने वाले क्या उदाहरण है, तो कर लोगे, हाँ है ना। अगर हम बात करें heptane plus octane, n octane n heptane, ये बनाते हैं बेटा आदर्श विलयन। एसीटोन और कार्बन डाइसल्फाइड ये देते हैं धनात्मक विचलन। एथेनॉल प्लस जल या मिथेनॉल प्लस जल ये भी देते हैं धनात्मक विचलन। लेकिन जल प्लस नाइट्रिक अम्ल H2O plus HNO3 यह दर्शाते हैं आपके ऋणात्मक विचलन, नेगेटिव डेविएशन। तो यही इसका आंसर होगा। क्लियर हो गया? इसका आंसर होएगा ऑप्शन नंबर वन। 2019 में पूछा गया था, तुम्हारे तुम्हारे भी आ सकता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, एक तनु विलयन की मोललता को यदि दुगना किया जाता है तो मोलल अवनमन स्थिरांक Kf पर क्या फर्क पड़ता है? बताइए बच्चों। अगर मैं तनु विलयन की मोललता को चेंज कर दूं, दुगना कर दूं, तो क्या फर्क पड़ेगा? बोलो जी बोलो। क्या यार वो आधा हो जाएगा, तिगुना हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या दुगना हो जाएगा? बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत बढ़िया प्रश्न है, लाइक कीजिए आप सेशन को यार, क्योंकि आपके लिए सेशन हम लेकर आ रहे हैं, बढ़िया से लेकर आ रहे हैं, बढ़िया सारी चीजें क्लियर करें। ये सेशन बेटा आपके लिए चलाया जा रहा है, ठीक है। क्या मेरे को NEET का पेपर देना है? नहीं देना है, ठीक है, आपको देना है। तो आप इस बात को समझिए कि ये जो भी चीजें हो रही है आपके लिए हो रही है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्यों होगा? क्योंकि जो यहां पर वाष्प दाब में जो मोलल अवनमन स्थिरांक है ये नियतांक होते हैं बेटा, ये फिक्स वैल्यू होती है, ठीक है। हर एक विलायक के लिए इसका मान फिक्स होता है, जैसे कि जल के लिए अभी हमने देखा था 1.86, ये फिक्स वैल्यू होती है। आप सांद्रताओं पर इन चीजों को डिपेंड नहीं कर सकते, ये सांद्रताओं पर ये डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है, ओके। सांद्रताओं पर ये चीजें डिपेंड नहीं करती है, घटाओ बढ़ाओ कम ज्यादा करो कुछ भी करो, हम तो वो के वही रहेंगे, ठीक, ओके। तो यह अपरिवर्तित रहता है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। अगला प्रश्न, हाँ जी, फाइव सिक्स पॉइंट फाइव एक विलेय है जिसका हमने 100 ग्राम जल में विलयन बनाया, ओके, और उसको 100 डिग्री सेल्सियस पर वाष्प दाब 732 है एमएम। यदि केबी इसका इतना है तो इस विलयन का क्वथनांक होगा। एक बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, थोड़ा सा आपको समझना है, अप्रोच लगानी और क्लिक करना है। यार मेरे मेरे को दे रखा है क्वथनांक, अब क्वथनांक पूछ रहा है, क्वथनांक मतलब डेल्टा डेल्टा टीबी वाला सूत्र लगाऊंगा, डेल्टा टीबी वाला सूत्र लगाऊंगा, केबी दे रखा है, काम हो गया। तो चलो देखो ध्यान से, आपने ट्राई, थोड़ा टाइम लेना है इसमें, थोड़ा टाइम लेना है आपको। अगर टाइम लेना है तो आप अच्छे से टाइम लीजिए बढ़िया से, लेकिन हल तो आपको ही करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में जब आएगा तो बढ़िया से आप इन सारे चीजों को समझिए, बढ़िया से क्लियर कीजिए इनको, क्योंकि सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ए बी सी डी 2016 में पूछा गया था। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग, कोई बात नहीं, लेट आए दुरुस्त आए, आए तो सही आप। हाँ जी लता पांडे जी बताइए इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे। देखो ध्यान से, चूंकि हम जानते हैं डेल्टा टीबी बराबर होता है केबी गुणा एम, एम क्या है, मोललता। अब जरा देखो ध्यान से, डेल्टा टीबी अगर मेरे को ये पता चल जाए कि कितनी क्वथनांक में उन्नयन हुआ, उन्नयन मतलब वृद्धि। अब आपको बताना है विलयन का क्वथनांक कितना होगा। भैया जल का क्वथनांक कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस, और जो भी वृद्धि हुई उसमें जोड़ देंगे तो 100 से तो ज्यादा ही आएगा। देखो सारे मान 100 से ज्यादा ही है। अब जरा देखो ध्यान से, यहां पर अगर हम डेल्टा टीबी ज्ञात करना चाहें तो केबी का मान दे रखा है 0.52। अब एम, एम क्या है मेरी, मोललता। मोललता की परिभाषा क्या होती है कि 1000 ग्राम विलायक में घुले हुए विलेय के मोल। अब विलेय कितना है हमारे पास, 5.6.5, ये क्या है, ग्राम में मात्रा बटे अणुभार। अब अणुभार तो हमें पता ही नहीं है, हमें अणुभार तो पता ही नहीं है, बटे यहां पर अगर हम कर भी दें कि सर विलायक का भार, विलायक का भार कितना है 100 ग्राम, ठीक है, गुणा हजार कर देंगे, ठीक, गुणा हजार कर देंगे। हमने सब लगा लिया, हमने सब लगा लिया कि सर क्वेश्चन जितना सीधा लग रहा था ना उतना है नहीं कि हमें यहां पर यह ज्ञात करना है, लेकिन मेरे को अणुभार नहीं पता है, मुझे अणुभार नहीं पता है। अब इस चीज को मैं कैसे क्लियर करूं यार, हमने फटाफट से क्लिक किया और सोचा कि यार यहां पर ये वाला क्वेश्चन लगेगा तो काम हो जाएगा, फॉर्मूला लगेगा काम हो जाएगा, लेकिन मेरे को अणुभार नहीं पता है। तो यार इसने एक चीज दे रखी है, वाष्प दाब दे रखा है, तो वाष्प दाब दे रखा है तो मैं वाष्प दाब वाले फॉर्मूले पे जाऊंगा। वाष्प दाब का फॉर्मूला क्या होता है हम ये भी जानते हैं, P naught minus P S upon P naught बराबर क्या होता है, बराबर होता है एक्स बी, विलेय के मोल प्रभाज। क्या इस फॉर्मूले पे जाऊंगा मैं, और जो कि यहां पर क्या होता है small N upon capital N, क्योंकि अगर ज्यादा तनु माध्यम है, ज्यादा तनु विलयन है तो इस प्रकार से अमल करेंगे। तो यार आप इस चीज को समझ सकते हैं कि अगर मैं डायरेक्ट ऐसे करता तो कहीं ना कहीं फंस रहा था, अगर मैं डायरेक्ट ऐसे करता तो कहीं ना कहीं फंस रहा था, क्योंकि पेपर में तुम ही करोगे वहां पर। तो यार ये डेल्टा टीबी मेरे को ज्ञात करना है, लेकिन मेरे को अणुभार ज्ञात नहीं है, तो उसके लिए उसने वाष्प दाब दे रखा है कि यहां पर वाष्प दाब दे रखा है उसने 100 डिग्री सेल्सियस पर 732 दे रखा है। कितना दे रखा है, 732 दे रखा है। ओके, ये कब, जब हमने विलयन मिलाया, लेकिन शुद्ध अवस्था में कितना होता है, एक एटीएम, एक एटीएम बोले तो 760 mmHg।
तो यार मेरे को ये पी नोट पता है कि यार अगर शुद्ध अवस्था में बात की जाए, जो वाष्प एक एटीएम होता है, एक वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसको अगर हम बात करें तो 760 mm ऑफ एचजी लिख सकते हैं। तो यहां पर शुद्ध अवस्था में कितना है, 760 mm एचजी, ये हमें पता है। तो यहां पर अगर हम कैलकुलेशन करें 760 माइनस 732, ये पीएस हमें दे रखा है वाष्प दाब, ओके, बटे में आ जाएगा 760 बराबर में स्मॉल एन, ये आ गए मेरे पास फाइव, सिक्स पॉइंट फाइव अपॉन ये विलेय के मोल कैसे निकालेंगे, ग्राम में भार बटे अणुभार, यही हमें ज्ञात करना है। बटे में जल, जल के मोल, जल के मोल कैसे निकालने, 100 ग्राम, ग्राम में भार बटे अणुभार, अणुभार ऊपर चला जाएगा 18, ये आ गया। यहां से हल करके, यहां से हल करके बच्चों आप एम निकालेंगे, यहां से हल करके आप एम निकालेंगे और वो एम आएगा आपके पास लगभग लगभग आएगा बेटा इकतीस दशमलव सात पांच ग्राम के लगभग। थोड़ा कैलकुलेशन है, आप इसको सोल्व करेंगे, आप सोल्व करेंगे और ये आ जाएगा आपके पास इकतीस दशमलव सेवन फाइव ग्राम के लगभग आएगा। अब जैसे ही आया बस इस मान को यहां डाल देंगे, हमारे डेल्टा टी भी आ जाएगा। बोलो जी बोलो, बोलो जी बोलो, क्लियर हो गया। जैसे ही हम यहां पर ये डालेंगे तो डेल्टा टीबी अगर हम यहां पर 0.52 गुणा में ये आ जाएगा, ये कट जाएगा बेटा 10, तो यहां पर हो जाएगा ना 5.6 गुणा 10 और अणुभार कितना है इकतीस दशमलव सात पांच। इसको रखेंगे, इसको जैसे ही आप सोल्व करोगे, जैसे ही आप सोल्व करोगे ये वैल्यू लगभग लगभग निकल कर आएगी। ये वैल्यू कितनी निकल कर आएगी भाई, लगभग लगभग 1.06 के लगभग इतनी वैल्यू निकल कर आएगी, ठीक है, डिग्री सेल्सियस। और आप इसको इसमें ऐड कर देना, काम हो जाएगा। ये सारी की सारी कैलकुलेशन आपके आसानी के लिए करनी है, ठीक है, कि भाई यहां पर ये एमडब्ल्यू आप ज्ञात करोगे इतना आ जाएगा, इतना आने के बाद इसको यहां पे रख देना, विलेय का अणुभार आ गया। तो अब मैं यहां पर उसके मोल निकाल सकता हूं, मोल निकाल करके यहां पर हल कर लूंगा लगभग लगभग इसको आपके ऊपर है, ठीक है, इसको सोल्व करना। हमें पता चल गया कि सर उन्नयन इतना होगा, उन्नयन इतना हुआ तो फाइनल क्वथनांक कितना हुआ, अतः अतः विलयन का क्वथनांक, विलयन का क्वथनांक पहले कितना था 100 डिग्री सेल्सियस था, बाद में कितना हो गया इतना हो गया, तो one point one point zero six इतना उसमें वृद्धि हो जाएगी, जिसको लगभग लगभग मैं क्या लिख सकता हूं एक सौ एक पॉइंट जीरो सिक्स या फिर 101 डिग्री सेल्सियस। थोड़ी सी कैलकुलेशन है, आप उसको करोगे तो आराम से कर सकते हो बच्चों, और फिर हम बोल सकते हैं कि हाँ यार हमारा ऑप्शन नंबर एक चमक गया।
थोड़ी सी कैलकुलेशन इतना आसान नहीं है, ठीक, थोड़ा सा यहां पे कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, फिर यहां कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। फिर अगला प्रश्न बच्चों, हाँ जी समझ में आया बेटा मोहम्मद जी, तनु क्लियर हो गया, कोई बात नहीं बेटा, एच के जी, थोड़ा सा इसमें कैलकुलेशन है यार, देख कैल हमें फॉर्मूला पता है, सब कुछ आता है, बस हमारी जद्दोजहद है तो कैलकुलेशन को कम करने की, वो आपको एग्जाम में सोचना है कि कैसे मैं कम कर सकूं उसको। अगला प्रश्न, बेंजीन और टोलुइन का एक अनुपात एक आदर्श मोलर मिश्रण के संयोजन से निम्न में से कौन सा कथन है वो बताना है। मतलब अगर मैं एक मोल इसके ले रहा हूं तो एक मोल इसका ले रहा हूं, ठीक है, ये एक आदर्श विलयन बनाता है, तो इसके लिए क्या चीजें जो सत्य है। हाँ, दिए गए ताप पर बेंजीन का यहां पर वाष्पदाब दे रखा है इतना और टोलुइन का वाष्पदाब दे रखा है इतना, दाब दे रखे इनके, ओके। अब वाष्प अवस्था में बेंजीन की अधिक प्रतिशतता होगी, वाष्प अवस्था में टोलुइन की ज्यादा प्रतिशतता होगी, या वाष्प अवस्था में दोनों की सांद्रताएं बराबर बराबर होगी, और यहां पर अपर्याप्त सूचनाओं के कारण कोई पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता। बोलो सर इधर सब पढ़ने आए हैं या फिर बातें करने? बेटा जी जो बातें करने आए हैं वो बातें ही करेंगे, टेंशन मत लो, हम उनके बारे में कुछ नहीं कर सकते। लेकिन जो पढ़ने आए हैं हम उनको भले कितना ही, अगर हम जैसे कि बात करें कोई, अब जैसे कि मैं नॉर्मल बात कर रहा हूं ना, तब भी उसका ध्यान पढ़ाई में ही होगा, तो वो वाली बात है। जो बातें करने आए बेटा वो बातें करेंगे, आपका काम है यहाँ पर पढ़ने। देखो एक हाथ की पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती है, ठीक है, ओके। तो एक क्लास में जितने बच्चे हैं वो भी सारे के सारे एक जैसे नहीं हो सकते ना, तो वो तो हम मान के चल रहे हैं कि कुछ बच्चे तो यहाँ पर अलग अलग आईडी से आए होंगे, ठीक है, नाम कुछ है असली में कुछ है वो, लेकिन हो कुछ और रहे हैं। तो आप यहाँ पे पढ़ने पे ध्यान दो, उन पर टाइम पास करने में कोई मतलब नहीं है। हाँ जी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। पहली बात, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। क्या आपको यार ये क्वेश्चन समझ में आया बच्चों? क्या आपको ये क्वेश्चन समझ में आया वाकई में? देखो ध्यान से, क्वेश्चन ये है कि हमें बेंजीन और टोलुइन का एक आदर्श विलयन दिया गया है। तो यहां पर ये मेरे पास नीचे विलयन है जिसमें बेंजीन भी है प्लस टोलुइन भी है। अब ये थोड़ा वाष्पशील द्रवों का विलयन है, वाष्पशील द्रव है, इसको ढक रखा है हमने, तो ढक रखा है तो बेटा यहां पर वाष्प बनेगी, ये वाष्प इसमें बन रही है, ये वाष्प बेंजीन की भी है और टोलुइन की भी है, दोनों की वाष्प है। तो हमसे ये पूछ रहा है कि वाष्प अवस्था में किसकी प्रतिशतता ज्यादा है। अब सोचो कैसे करोगे यार, मेरे को ये द्रव दे रखा है, विलयन दे रखा है, विलयन के बारे में कुछ नहीं पूछ रहा, मेरे से पूछ रहा है वाष्प अवस्था में किसकी मात्रा ज्यादा है। तो मैं क्या यहां पर मोल प्रभाज निकाल लूं?
जिसके मोल प्रभाज ज्यादा होंगे उसकी मात्रा ज्यादा होगी, हाँ या ना? अरे वाष्प अवस्था में मोल प्रभाज कैसे निकालते हैं, बस वो चीज आपको पता लग जाए जिसमें क्लियर हो जाएगा। देखो ध्यान से, पहले देखो, एक तो मैं डायरेक्ट आपको Solution बताऊं, उससे पहले मैं यहां पर आपको यह समझाना चाहता हूं कि हमें एक विलयन दिया गया था जिसमें एक अनुपात एक में ये मिश्रण दे रखा है। आपसे इनकी द्रव्य अवस्था में नहीं वाष्प अवस्था में किसकी मात्रा ज्यादा है ये पूछा गया है। भाई द्रव अवस्था में दे रखा है एक, एक अनुपात एक के रेशो में है, भाई एक मोल इसका एक मोल इसका है, तो क्यों ना मैं इस हेल्प से मैं बहुत सारी चीजें निकाल लूं। देखो हमें वाष्प अवस्था में बेंजीन के मोल प्रभाज ज्ञात करने हैं और टोलुइन के मोल प्रभाज ज्ञात करने, जिसके लिए मान ज्यादा आएगा उसकी मात्रा ज्यादा आएगी। क्या ये समझ में आया? तो अब आइए चलिए बात करें। तो सबसे पहले एक अनुपात एक दे रखा है, तो बेंजीन के मोल, बेंजीन के मोल अगर मैं ले लूं, मोल प्रभाज ले लूं, मतलब आधा मोल इसका है तो आधा मोल इसका होगा, तो 0.5, 0.5, 0.5 इसके मोल प्रभाज आ गए। टोलुइन के मोल प्रभाज देखे जाएं तो कितने आएंगे, टोलुइन के मोल प्रभाज देखे जाएं तो कितने आएंगे, इसके भी 0.5 आएंगे। ठीक है, एक एक मोल दोनों, तो अनुकूल बटा कुल, स्वयं के मोल बटे कुल मोल, तो एक बटा दो, एक बटा दो, दोनों के 0.5, 0.5 आएंगे कि नहीं आएंगे? आएंगे। तो यहां पर हमने इनके मोल प्रभाज लिख लिए। अब मोल प्रभाज निकाल लिए तो अब यार हमें पता है कि यार वाष्प अवस्था में फॉर्मूला क्या होता है, वाष्प अवस्था में फॉर्मूला क्या होता है, पी नोट जो पी ए बराबर होता है बेटा वाई ए गुणा पी टी। कुल दाब निकालना पड़ेगा मेरे को। वाष्प अवस्था के लिए फॉर्मूला क्या होता है बेटा, वाष्प अवस्था के लिए फॉर्मूला ये होता है ना कि अगर मुझे किसी भी एक घटक का वाष्प अवस्था में मोल प्रभाज ज्ञात करना है तो उसको कुल दाब से गुणा करना पड़ेगा। कुल दाब मेरे को चाहिए, कुल दाब हम यहां से निकालेंगे, कुल दाब हम यहां से निकालेंगे। तो जरा देखो, मेरे को टोलू बेंजीन का वाष्प दाब दे रखा है और टोलुइन का दे रखा है आंशिक दाब के पदों में। तो यार अतः देखो ध्यान से, कुल दाब, कुल दाब पी टोटल मेरे को फाइंड आउट करना है, तो कैसे करते हैं हम, P naught A X A plus P naught B X B. क्या यहां पर हम इन सारे वैल्यूज को रख करके क्या यहां पर ज्ञात नहीं कर सकते? अब मेरे को पी टोटल बेंजीन का वाष्प दाब कितना दे रखा है, 12.8 गुणा यहां पे कितना हो जाए 0.5 प्लस इसका टोलुइन का कितना दे रखा है 3.85, 3.85 गुणा 0.5। इससे आपको हल करना है। 0.5 को आप एक बटा दो रख के सोल्व कर लो, जल्दी हो जाएगी कैलकुलेशन। यहां से क्या आएगा आपके पास, यहां से आएगा आपके पास पी टोटल एटीएम के पदों में, या जो भी इसने दे रखी है ना इकाई, केल्विन सॉरी किलो, हाँ केल्विन पास्कल के पदों में, के पास्कल के पदों में ये यहां पर आपके पास आ जाएगा पी टोटल का मान। जैसे ही पी टोटल का मान यहां पर आप निकालोगे, जैसे ही आप यहां पर, अच्छा एक से, हाँ जैसे ही आप यहां पर पी टोटल का मान निकालोगे, एक बार ही बता देना कितना आया बेटा। जीनियस गर्ल बता रही है भाई यहां पर इसका आंसर आ रहा है। इसका आंसर थोड़ी कैलकुलेशन है, थोड़ा सा कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है, थोड़ा सा आप हल करने बैठोगे तो हो जाएगा बेटा जी, ठीक है। अगर मैं इसको हल, अच्छा six point six point four आ रहा है क्या बेटा जी? यहां पर बच्चे बोल रहे हैं भैया 6.4, तो मैंने 6.4 लिख दिया है। Eight point three, eight point three, एक बार वो आप देख लेना, इसके लिए मैंने आपको ये जगह छोड़ दी है। यहां पर जो भी वैल्यू आएगी वो यहां रख दोगे, यहां पर जो भी वैल्यू आएगी वो यहां पर रख दोगे। अब जैसे ही अगर मैं यहां पर बात करूंगा बेंजीन के लिए, या मैं बात करूंगा बच्चों यहां पर टोलुइन के लिए, ये चीज मैंने कैलकुलेट कर ली। अब यार यहां पे रख दो ना पी ए, अगर मैं बात करूं बेंजीन के लिए, बेंजीन के लिए पीए का मान दे रखा है मेरे को 12.8 बराबर में वाई ए, यही ज्ञात करना है। पीटी, पीटी मैंने यहां से ज्ञात कर लिया। पीटी बच्चे बता रहे हैं भैया 6.4 आया है, पीटी बता रहे हैं 6.4 आया है। अब पीटी का मान ये मैंने यहां पे रख लिया, बेंजीन के लिए यहां से वाई ए आ जाएगा और टोलुइन के लिए हम उसको हल कर सकते हैं। टोलुइन के लिए क्या आ जाएगा, वाई बी बराबर हो जाएगा one minus Y A, Y A. तो यहां से हम उसकी मात्रा ज्ञात कर सकते हैं। और जब आप इसको हल करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि यार बेंजीन का मोल प्रभाज ज्यादा आ रहा है टोलुइन से, तो यहां पर आपको पता लग जाएगा कि वाष्प अवस्था में बेंजीन की प्रतिशतता ज्यादा है। तो इसका फिर आंसर बन जाता है ऑप्शन नंबर ए। लेकिन कैसे आया, पूरा तरीका ये है। कैसे आया पूरा तरीका ये है, पूरा तरीका ये है। हाँ 6.4 लिख लिया बेटा मैंने, स्टेनली आशु 6.4 लिख लिया। तरीका देखो कि आपको द्रव में नहीं पूछा गया, वाष्प अवस्था में पूछा गया था। तो सबसे पहले मैंने कुल दाब निकाला, कुल दाब निकाल लिया, सब कुछ कर लिया। लेकिन मेरे से वाष्प अवस्था में पूछा गया था तो मैंने वाष्प अवस्था में दोनों के मोल प्रभाज ज्ञात करे, पी टोटल ज्ञात करा, फिर वहां से मेरे पास आ गया। तो जिसकी मात्रा ज्यादा है उस हिसाब से मैंने हल कर लिया। तो यहां पर इसका सही आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए। लेकिन तरीका मैंने बता दिया है कैसे करना है। अगला प्रश्न, हाँ जी बच्चों, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, बढ़िया प्रश्न है। निम्न में से किसके 0.1 मोलर जलीय विलयन का मोलल जलीय विलयन का हिमांक सबसे ज्यादा होगा?
बताइए बताइए सर, मैंने तीन बार किया है, 8.32 ही होगा। ठीक है, विश्वास, मैं तेरी बात पे विश्वास कर रहा हूं, कोई बात नहीं, हल कर लेना, जो आएगा वो सही रह जाएगा। हाँ जी, ज्यादा हिमांक में अवनमन होगा, किसके हिमांक में ज्यादा अवनमन है? यार ऐसे प्रश्न बहुत अच्छे होते हैं, आपको अलग अलग चार कंपाउंड दे रखे हैं, आपको हिमांक में अवनमन पूछा गया है कि किसके हिमांक में ज्यादा अवनमन होगा, तो आपने एक चीज पढ़ी होगी वॉन्ट ऑफ गुणांक। ओके ओके ओके, ठीक है, 8.3 जो भी आ रहा है बेटा एक बार सोल्व करना पड़ेगा उसको। हाँ जी, यहां पर हमें पता है कि चूंकि हम जानते हैं डेल्टा टी एफ बराबर होता है आई गुणा के एफ गुणा एम, तो जरा देखिए ध्यान से, हमारे पास एम मतलब मोललता सबकी फिक्स कर दी गई है 0.10, ये फिक्स कर दी गई है। तो अब यहां पर हम देख सकते हैं ना यार, के वैसे नियतांक है ही सही, टीएफ किसके समानुपाती होगा, आई के, आई जिसका ज्यादा उसके वंट, उसके अंदर हिमांक में अवनमन ज्यादा होगा, और आई किसके समानुपाती होता है, आयनों की संख्या के, आयनों की संख्या जिसमें ज्यादा मिलेगी भैया जी काम हो जाएगा। और आप यहां पर देख पा रहे हो बहुत सारे बच्चे यार वाकई में पचास परसेंट बच्चे, पचास परसेंट बच्चे बोल रहे हैं सर ऑप्शन नंबर सी सही है क्या यार? क्या ऑप्शन नंबर सी, क्या आपके लिए जो ये मेहनत की जा रही है क्या वाकई में आपके लिए काम आ रही है बेटा? आपके लिए जो मेहनत की जा रही है वाकई में काम आ रही है। और जो बच्चे यहाँ पे अभी पता है प्रेजेंट टाइम पर आप फिल्टर कर सकते हो बच्चों को, जो बच्चे अभी Doubtnut पर प्रेजेंट टाइम पर इस टाइम पर यूट्यूब पर अपने को लाइव देख रहे हैं ना बेटा, ये वाकई में सीरियसली बच्चे हैं, ये सीरियस पढ़ाई करने वाले हैं। क्यों? जो अगर टाइम पास करने वाले होंगे तो वो यहाँ क्यों करेंगे, वो आईपीएल जाके देखेंगे, ठीक है, वो आईपीएल देख रहे हैं। हाँ, यहाँ पर ये चीजें आपको पता चल गई जिसमें आयनों की संख्या ज्यादा होगी, तो देखो के सी एल जब टूटेगा तो के प्लस सी एल माइनस एक ही आयन, दो आयन मिल जाएंगे। ये C six H twelve O six सहसंयोजक यौगिक के ये आयनित नहीं होता है बेटा। L two S O four whole thrice, यहाँ पे जब ये टूटेगा बेटा दो एल्यूमिनियम आयन बनेंगे और तीन यहाँ पर सल्फेट आयन बनेंगे, टोटल यहाँ पर पांच आयन, तो पांच आयन बनेंगे, तो पांच आयन सबसे ज्यादा इसमें बनेंगे, इसमें यहाँ पर तीन आयन बनेंगे, दो पोटेशियम एक सल्फेट आयन, तो पांच आयन। तो यार यहाँ पर इसका आयनों की संख्या वॉन्ट ऑफ गुणांक ज्यादा, वॉन्ट ऑफ गुणांक ज्यादा, तो हिमांक में अवनमन ज्यादा, सबसे कम हिमांक इसका रहेगा, इसमें सबसे ज्यादा कमी आएगी, ठीक, घटेगा सबसे ज्यादा इसका, तो यार ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। क्लियर है बेटा? अगला एचकेजी समझ में आया क्या? अगला प्रश्न बच्चों, अगला एक और बढ़िया प्रश्न, जलीय माध्यम में विलेयता का सही क्रम है।
जलीय माध्यम में विलेयता का सही क्रम है। सिंपल क्वेश्चन तो आप बढ़िया से लगा लोगे, लेकिन टफ क्वेश्चन कैसे करना है, ठीक है। जो बच्चे अभी सोच के चले जाएंगे कि यार ये चैप्टर तो बहुत टफ है, मैं तो नहीं करूं, मैं तो थोड़ा इसके अलावा कोई दूसरा क्वेश्चन कर लूंगा, फिर टॉपर कैसे बनोगे बेटा? हम सपना देखते हैं टॉपर का, हम सपना देखते हैं 650 नंबर का, हम सपना देखते हैं सीधे आईआईटी, सीधा हम सपना देखते हैं सीधा दिल्ली एम्स का, हम उससे नीचे सपना नहीं देखते। सर दिल्ली एम्स, सर मेरे को तो दिल्ली एम्स चाहिए, लेकिन कैसे आता है वो नहीं पता, मेरे को तो दिल्ली एम्स में जाना है सर, हाँ है ना। ओके, एक बच्चे ने मेरे को Whatsapp पर एक मतलब वीडियो भेजा, वीडियो भेजा, वो उसमें एक ग्लास है, ग्लास में पानी डालता है, जैसे जैसे पानी का लेवल ऊपर उठता जाता है, ऊपर उठता जाता है, तो धीरे धीरे उसके पीछे एक फ़ोटो निकल के आता है। वो फोटो होता था दिल्ली एम्स कॉलेज का। तो मैं उसको देखा, मैंने कि लाइक करा, मैंने कि बहुत बढ़िया बेटा, मोटिवेशन होना चाहिए, लेकिन बस वो उसी को शेयर किए जा रहा है, उसी को शेयर किए जा रहा है, बस उससे थोड़ी काम चलेगा, तेरे को पढ़ना पड़ेगा वहां जाने के लिए। ओके, तो बताइए जलीय माध्यम में विलेयता का सही क्रम क्या होगा? देखो जल एक आयनिक प्रकृति का होता है, तो आयनिक यौगिक जल में आसानी से घुलेंगे कि नहीं घुलेंगे? तो अगर हम बात करें बेटा यहां पर sodium sulphide, sodium S block का है, तो एस ब्लॉक के यौगिक आयनिक होते हैं या जल में आराम से घुल जाएंगे। अगर हम बात करें बेटा यहां पर CuS और ZnS, तो कहीं ना कहीं इसी सीक्वेंस में आते हैं। तो अगर मैं आपको थोड़ा बहुत फजान के रूल के हिसाब से थोड़ी बहुत चीजें सिखाने की कोशिश करूं बेटा, तो जल आयनिक है तो जल में आराम से वो घुल जाएगा। तो उस कॉन्सेप्ट से अगर हम यहां पर देखें तो यार यहां पर तो ये तो आयनिक है, ठीक है, ये तो पूरा का पूरा आयनिक है, सबसे ज्यादा सोल्यूबल यही होगा। तो यार इस हिसाब से तो ये ये दो आंसर, ये दो तो कट गए। अब यहां पे जरा देखो ध्यान से, CuS और ZnS, CuS और ZnS, आप थोड़ा फजान का रूल लगाओ कि यार यहां पे कॉपर प्लस टू है, यहां पर जिंक प्लस टू है, जिंक से कॉपर की तरफ जाने पे साइज बढ़ता है, याद हो अगर आपने डी ब्लॉक पढ़ा हो बेटा, तो जिंक से कॉपर, कॉपर से जिंक की ओर जाने पर साइज बढ़ जाता है। ये छोटा धनायन है, ये छोटा धनायन है, छोटे आकार का धनायन होगा तो यहां पर सहसंयोजक लक्षण इसकी तुलना में ज्यादा होंगे अगर पढ़ा होगा तो। तो जरा देखो ध्यान से, Na2Z, ये तो Na2S, sorry Na2S सबसे ज्यादा घुलनशील होएगा, फिर ये ज्यादा आयनिक है इन दोनों में से, फिर यहां पर CuS ये सबसे लास्ट में आएगा। तो यहां पर इस कॉन्सेप्ट से भी आप इसको हल कर सकते हो या फिर विलेयता वाले कॉन्सेप्ट से आप हल कर सकते हैं। तो यार ये क्वेश्चन आप अच्छे से लगा सकते हैं और इसका आंसर बन जाएगा फिर ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर बन जाएगा, इसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर जिंक, ना ना, इसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, Na2S, ZnS और CuS, ठीक है, इसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या समझ में आया, क्लियर हो गया? पोल बहुत जल्दी एंड हो जाता है तो क्या हो गया बेटा जी, आप उसमें देख, अगर तुम मेरे को कमेंट बॉक्स में जवाब दोगे तो मैं तुम्हारे ऑप्शन भी देख पाऊंगा कि इस बच्चे ने क्या जवाब दिया, ठीक है। आप पोल में जवाब दे दो, उसके बाद थोड़ा सा हल करके नीचे जवाब दे दो अलग से, ठीक। समझ में आया मेडिकल स्टूडेंट? बढ़िया से सब बच्चे यार अगर जी जान से मेहनत करेंगे ना तो छोटा छोटा करते करते बहुत सारी चीजें क्लियर कर लोगे। अगला प्रश्न बच्चों, दो मोलर HNO3 के 250 ml बनाने के लिए कितना ग्राम सांद्र नाइट्रिक अम्ल का घोल प्रयोग में लाएंगे? बताइए। सांद्रित अम्ल 70% HNO3 है। बताओ इस क्वेश्चन को कैसे हल करोगे? देखो फिजिकल Chemistry में टाइम लगता है, लेकिन अगर आप करना चाहते हैं तो बढ़िया से क्लियर कर लोगे। हाँ जी, गलत हो गया, कोई बात नहीं गुंजा जी, कोई बात नहीं, ट्राई करते रहो बस। गलत हो गया, कोई बात नहीं बेटा, इस क्वेश्चन को ट्राई करो। दो मोलर HNO3 दे रखा है, मोलरता दे रखी है इसकी, ढाई सौ एम एल आयतन भी दे रखा है, तो कितने ग्राम, मतलब ग्राम में मात्रा पूछ रहा है, और सांद्रित अम्ल सत्तर परसेंट एच एन ओ थ्री, मतलब जो सांद्रित अम्ल है जो उसकी मतलब आपको यहाँ पे आगे सोचना है, थोड़ा सा अच्छे से हल करना है। हाँ जी, क्लियर हो गया क्या? बताइए बेटा। मैसेज नहीं जा रहा, आ रहा है बेटा जी अंकित यादव, कैसे हल करोगे? बहुत सिंपल प्रश्न है। देखो यार, हमें क्या दे रखी है? मोलरता दे रखी है। मोलरता क्या दे रखी है? दो। मोलरता बराबर क्या होता है? विलेय के मोलों की संख्या जो कि एक लीटर आयतन में उपस्थित है। तो विलेय के मोल निकाल लो। विलेय के मोल, विलेय के मोल निकालने के लिए सूत्र क्या होता है? ग्राम में भार बटे अणुभार, ग्राम में भार बटे अणुभार। तो ग्राम में भार वही तो हमें ज्ञात करना है, ग्राम में भार बटे अणुभार। H N O three, H N O three को देखा मैंने, एच एन ओ थ्री को मैंने देखा तो इसका एक मोल का अणुभार कितना होगा बेटा? एच का एक, इसका आ जाएगा बेटा तिरसठ ग्राम पर मोल, 63 ग्राम पर मोल आ जाएगा। स्किप नहीं करना, सिंपल प्रश्न है एजाज अहमद, स्किप नहीं करना, सिंपल प्रश्न है। तो यहां पर कितना लिखिएगा आप, यहां पर लिखिएगा आप कितना, 63, 63 आ जाएगा, ग्राम में भार आ गया। अब आयतन कितना दे रखा है? ढाई सौ, ढाई सौ एम एल दे रखा है। एम एल को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए हजार, ढाई सौ से ये हजार छमछम हो जाएगा बेटा चार बार। तो यार यहां पर ये कट गया बेटा दो बार, तो ग्राम में भार, ग्राम में भार कितना आ गया, ठीक है, तिरसठ को ऊपर कर दिया, दो को नीचे लिख दिया, ये ग्राम में भार आ गया एच एन ओ थ्री का। अब हमसे ये पूछा गया है कि यार ये वो मात्रा है जो सत्तर परसेंट है, ठीक है, आपको टोटल निकालना है, ठीक है, ये वो मात्रा है जो इसका सत्तर परसेंट है। तो अगर अपन यहां पे बात करें, यहां पर अतः एच एन ओ थ्री का कुल भार ये है आपके पास तिरसठ बटे दो, इसका सत्तर परसेंट मतलब हमारे पास टोटल निकालना है। ये जो आया है सत्तर परसेंट है, टोटल निकालने के लिए बेटा सौ बटे सत्तर कर दो, हल कर लो। सिंपल थोड़ा सा कैलकुलेशन है, हल कर सकते हो। देखो ध्यान से, एक जीरो से एक जीरो हटा दिया, अच्छा हो गया ना यार, नौ सत्ते तिरसठ, नौ सत्ते तिरसठ, नौ बार नब्बे, नब्बे बटे दो पैंतालीस, ये आ गया पैंतालीस ग्राम। ठीक, तो इस हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया सब बच्चों को? बढ़िया समझ में आना चाहिए, कैलकुलेशन सब आसान है, थोड़ा सा आपको अच्छे से क्लियर कर लोगे तो क्लियर हो जाएगा। अगला प्रश्न बच्चों, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, एक आदर्श विलयन को विशुद्ध द्रव ए और बी के वाष्प दाब क्रमशः पी ए पी बी दे रखे हैं। यार बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, फॉर्मूला दे करके, अगर भाई ऐसे क्वेश्चन पेपर में आएंगे ना तो बोनस वाले क्वेश्चन है, फॉर्मूला पूछ रहा है। ठीक है, पी ए पी बी दे रखा है, एक्स ए दे रखा है, तो कुल दाब का सूत्र होगा, कुल दाब का सूत्र होगा, जिसने पढ़ा है वो कर लेगा, कुल दाब का सूत्र होगा। आपसे सूत्र पूछ रहा है बेटा, क्या होगा इसका आंसर? एक बार और बता दीजिए, बताऊंगा बेटा, पहले ये क्वेश्चन कर ले, बहुत सिंपल प्रश्न है। आज मैं अपन, आज हम 20 प्रश्न लगाएंगे बेटा, 20 प्रश्न आज हम लगाएंगे, क्योंकि देखो फिजिकल के क्वेश्चंस टाइम लेते हैं तो ज्यादा टाइम तक आप इनको कर भी नहीं पाओगे, वरना फिर आप बोर हो जाओगे। तो इससे बढ़िया है आप अच्छे से इनको क्वेश्चंस को लगाइए, और जो बचे हुए 5 क्वेश्चन है वो आपके पास एज it is आ जाएंगे होमवर्क, आप उनको सोल्व कीजिएगा। देखो बहुत बढ़िया यार, बच्चों ने बताया ऑप्शन नंबर डी। एक बार ट्राई करते हैं, चूंकि हम जानते हैं राउल्ट के नियम से बेटा पी टोटल क्या होता है, P naught A X A plus P naught B X B. आपसे एक्स ए के पदों में पूछ रहा है, तो यार हम जानते हैं ना X A plus X B बराबर कितना होता है वन, तो एक्स बी की जगह यहां पे रख देंगे तो क्या हो जाएगा P naught A X A, X A plus यहां हो जाएगा वन माइनस एक्स ए गुणा पी नोट बी। तो बस पी टी हमें ज्ञात करना है, X B P naught B जब एक्स से गुणा होएगा क्या बच जाएगा पी नोट बी, और जब एक्स ए से गुणा होएगा यहां भी एक्स है यहां भी एक्स ए कॉमन लिख कर ले क्या P naught A minus P naught B, ये एक्स बी आ एक्स ए आ गया खटाक, ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा। वेरी गुड, जिन्होंने किया बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न, हाँ जी, एक प्रोटीन के 200 ml को, अच्छा प्रश्न है, बढ़िया से आप लगाइएगा, क्योंकि देखो ध्यान से फिजिकल में टाइम लगता है, अगर आपके अंदर थोड़ा बहुत पेशेंस है बेटा तो आप अच्छे से कर सकते हो, लेकिन आप तो सोच रहे हो फटाफट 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 बायोलॉजी की तरह बताया जाओ कि सर यहां पे बताइए चार ऑप्शन इसका क्या सही होगा, सर ए बताइए इनमें से क्या सही होगा, ऑप्शन नंबर बी, ऐसा थोड़ी ना होएगा भैया, फिजिकल में टाइम लगता है, चीजों में टाइम लगता है, तो फिर करो।
क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? प्रोटीन के 200 ml में इसका 1.26 ग्राम है। इस विलयन को 300 केल्विन पर परासरणी दाब, प्रोटीन का मोलर द्रव्यमान होगा। सिंपल क्वेश्चन है यार, कर सकते हो। देखो परासरण दाब दे दिया, काम हो गया। हम परासरण दाब के आसपास खेलेंगे, ठीक है। आ रहा है बेटा अभी सिंह, आपका कमेंट आ रहा है। देखो परासरण दाब, चूंकि हम जानते हैं परासरण दाब पाई बराबर क्या होता है, सी आर टी। सी क्या है? सांद्रता, क्योंकि सांद्रता के आसपास मोलर द्रव्यमान में ज्ञात कर सकता हूं, हाँ है ना। तो पाई मेरे को दे रखा है 2.57 दे रखा है, गुणा 10 की घात माइनस तीन, ठीक, ये दे रखा है बार के पदों में। अब मेरे को सी सांद्रता, सांद्रता क्या होती है मोलरता के पदों में, सांद्रता क्या होती है मोल पर लीटर। अब मोल इसका ग्राम में भार दे रखा है 1.26 ग्राम में भार बटे अणुभार, ये मोल आ गए, ठीक है। और बटे में आता है आयतन, आयतन कितना दे रखा है 200 ml, 200 ml, ml में दे रखा है तो 1000 से गुणा कर लिया, बस ये ज्ञात करना है। 200 से ये कट गया बेटा 5 बार, ठीक है, ओके। अच्छा ये तो सिर्फ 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 सांद्रता वाला खेल है। अब यहां पे क्या आएगा, आर, आर का मान कितना है, आर का मान उसने खुद ने दे रखा है eight point zero point zero eight three या एट, एट थ्री दे रखा है, और टी का मान 300 केल्विन, टी का मान 300 केल्विन। बस थोड़ी सी छोटी मोटी कैलकुलेशन है, थोड़ी बड़ी सी, इसको सोल्व करना है और कुछ नहीं करना। सर सी होगा डी होगा यार वो आपको देखना है, बढ़िया समझ में नहीं आया यार। पाई बराबर सी आर टी होता है बेटा, पाई का मान रखा, सी क्या है सांद्रता, चूंकि हम जानते हैं ना सी बराबर क्या होता है N upon V, moles per litre. Mole कैसे निकालेंगे, विलेय का मोल बटे विलयन का, सॉरी विलेय के मोल बटे विलेय का अणुभार, अणुभार रखा, आयतन 200 ml में दे रखा था, खटाखट खटाखट क्लियर हो जाएगा। ओके, बस आपको इसको सोल्व करना है, m का यहां पर वे, वे, वैल्यू निकालना है, m का वैल्यू निकालना है। क्लियर हो गया क्या यार? ये दशमलव हटाया, नीचे हजार लगाया तो दो जीरो से दो जीरो छमछम हो गया। क्लियर हो गया क्या? थोड़ा सा कैलकुलेशन आसान करने के लिए 26 के 26 हटाया, 26 के आगे के दो दशमलव हटा, मतलब दो दशमलव हटाया, नीचे दो जीरो फिर लगा लिया, फिर ये दस सौ और ये हो जाएगा हजार, हजार ये दस की घात तीन, तो देखो ध्यान से दो पॉइंट सात पांच दस की घात माइनस तीन है, नीचे क्या बच गया हजार बच गया, हजार मतलब दस की घात तीन, ये कैंसिल आउट हो गया, ये 126 हो गया बेटा, यहाँ पाँच रह गया, यहाँ पर 83 रह गया, यहाँ तीन रह गया, बटे में मोलिकुलर वेट रह गया। तो बस इस कैलकुलेशन को हल करना है और सिंपल अच्छे तरीके से क्लियर कर लेना है, ठीक। इसका आंसर मैं आपको बता दूं, फिर भी मैं आपको बता दूं, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगर कोई बच्चा सोल्व करे बाद में तो देख लेना, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। यहां से इस कैलकुलेशन को हल करना है, मोलिकुलर वेट निकाल लेना है। बोलो जी बोलो, समझ में आ रहा है क्वेश्चन? हर कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? बढ़िया से क्लियर करना है, हो जाएगा, ठीक। अगला प्रश्न बच्चों, एक यौगिक के लिए, ये तो देखते ही टिक करने वाला क्वेश्चन है। एक यौगिक के लिए जिसका एक विलायक में वियोजन होता है और दूसरे विलायक में संगुणन होता है, तो आई का मान क्रमशः क्या होगा? 2011 में पूछा गया प्रश्न। हाँ जी, जब भी फिजिकल Chemistry लगाओ ना बेटा, तो बैठ करके क्वेश्चन पेपर लेकर बैठा करो और अच्छे से सोल्व करो। हाँ जी, वॉन्ट ऑफ गुणांक आई का मान वियोजन में कितना होता है? बहुत ही सिंपल प्रश्न है, अच्छे से कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से हल कर सकते हो। समझ में आया यार? तुम्हें पता अभी आईपीएल में एक नए नया टाइप का फीचर आया है, ठीक है, जियो सिनेमा पे, उस पे जिस पे आईपीएल आता है, उसमें हर एक लैंग्वेज में वो आता है, ठीक है, कमेंट्री होती है, यूपी यू मतलब बिहार लैंग्वेज, पंजाबी हो गई, तो बहुत अच्छा लगता है। भोजपुरी में, भोजपुरी में सुनता हूँ एकदम मस्त बिंदास तरीके से। हाँ जी, ये छह रन छबड़ा रेलवे स्टेशन के ऊपर, बहुत अच्छा लगा था। हाँ जी, बताइए बेटा इसका आंसर क्या होगा? परंतु यार तुम्हें अभी पढ़ाई करनी है बेटा, तुम्हें अभी पढ़ाई करनी है। हाँ जी बताओ क्या आंसर होगा? हाँ जी, क्या होएगा इस क्वेश्चन का आंसर? बहुत ही सरल है यार। देखो, जब वियोजन होता है तो आयनों की संख्या बढ़ती है, वॉन्ट ऑफ गुणांक आई बढ़ जाएगा, और जब संगुणन हो जाता है तो बेटा जी वहां पर आई का मान घट जाता है, ठीक है। वियोजन के लिए एक से ज्यादा और एक से ज्यादा, और जब संयोजन हो तो एक से कम। इसका आंसर हो जाएगा सी फोर, यहां पर चेन्नई। क्लियर हो गया क्या? बहुत सिंपल है, सबसे इजी प्रश्न, वेरी गुड। अगला प्रश्न, हाँ, जल का हिमांक अवनमन स्थिरांक minus one point eight six degree Celsius और यहां पर मोलल इनवर्स है, ठीक है। यदि 5 ग्राम Na2SO4 को 45 ग्राम जल में घोला जाता है तो हिमांक इतना कम हो जाता है। आपको वॉन्ट ऑफ गुणांक आई ज्ञात करना है, कर सकते हो? वॉन्ट ऑफ गुणांक आई ज्ञात करना है बेटा, बहुत ही सिंपल है। सर 15 वाला क्वेश्चन नहीं आ रहा सर, इसलिए गलत हो गया। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं लता जी, गलत हो गया।
सर आप मैच नहीं देखते हैं क्या? देखता हूँ बेटा जी, देखता हूँ, लेकिन पहले यार मेरी ड्यूटी है कि तुम्हें पहले पढ़ाऊँ, मेरी ड्यूटी है कि तुम्हें पहले पढ़ाऊँ, तो पहले ये काम करना जरूरी है, ठीक है, ओके, हाँ जी। और आपकी ड्यूटी है कि पढ़ाई की जाए, तो पढ़ना चाहिए, हाँ या ना? तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कैसे आप सोचेंगे, किस तरीके से आपको क्लियर करना है, हाँ या ना जी? सर आप बोलो क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखो जल का हिमांक अवनमन स्थिरांक दे रखा है, हिमांक अवनमन बोले तो डेल्टा टी एफ बराबर होता है, अब वॉन्ट ऑफ गुणांक ज्ञात करना है तो आइए आगे इंट्रोड्यूस करा दो, के एफ गुणा एम। अब जरा देखो ध्यान से, टी एफ का मान दे रखा है हमें, हिमांक में अवनमन, ठीक है, माइनस से मतलब नहीं है हमें, eight point one point eight six से मतलब है, ठीक है। आई का मान, आई का मान तो ज्ञात करना है, के एफ, के एफ कितना दे रखा है, के एफ दे रखा है क्या, अच्छा स्थिरांक दे रखा था वो तो, ओहो ठीक है। यहां पर देखो ध्यान से, स्थिरांक कितना दे रखा है, 1.86 दे रखा है, ठीक है। कमी कितनी हुई, 3.82 हो गई, ओके, हाँ जी। एम, एम क्या है, मोललता, मोललता क्या करनी है हमें पता होनी चाहिए। 5 ग्राम ये दे रखा है, ग्राम में भार बटे अणुभार, N A two S O four का अणुभार आता है बेटा 142, इसका कितना आता है 142, ठीक है, बटे ग्राम में भार, विलायक का भार, विलायक का भार कितना दे रखा है 45, कितना दे रखा है 45, ग्राम में दे रखा है 1000 से गुणा कर दो, ठीक, सिंपल सी कैलकुलेशन है। अब आप इसको हल कीजिएगा जिसमें क्लियर हो जाएगा। बेटा जी मैं बिहार से नहीं हूं, मैं राजस्थान कोटा से हूं, ठीक, हाँ। तो यहां पर इस सिंपल सी कैलकुलेशन, थोड़ी सिंपल थोड़ी टफ जैसे भी आप बोल सके, यहां पर आई का मान आपको निकालना है, यहां पर आई का मान आपको निकालना है जिसमें आपका काम हो जाएगा। हाँ जी, क्लियर हो गया। आपको यहां पर ये पूरी की पूरी कैलकुलेशन सोल्व करके आई निकालना है। अब जरा देखो ध्यान से, हमारे पास कंपाउंड दे रखा है Na2SO4। Na2SO4 एक आयनिक यौगिक है, तो थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आराम से कर लेंगे बेटा जी। Na2SO4 से हमें क्या मिलता है, दो Na plus मिलता है और एक सल्फेट आयन मिलता है। तो देखा जाए तो तीन आयन हमें मिलते हैं, तो वॉन्ट ऑफ गुणांक तीन के आसपास आएगा, तीन से ज्यादा कभी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि जितने आयन है उससे ज्यादा तो आयन यहाँ पे बनते ही नहीं है बेटा। तो यार थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो कर लोगे इस क्वेश्चन को। ये तो देखते ही टिक करने वाला क्वेश्चन है, देखते ही टिक करने वाला क्वेश्चन है। जरा देखो ध्यान से, यहां पर अगर आप 2.0 देखो 0.3 ये तो होएगा ही नहीं, तीन से ज्यादा हो नहीं सकता। अब देखो तीन के आसपास 0.25 या 0.2.363 है, ये है ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक, क्लियर हो गया। अगला प्रश्न, सोडियम कार्बोनेट का 25.3 ग्राम लिया, पर्याप्त जल में घोल करके 250 ml का विलयन बनाया गया। यदि सोडियम पूरी तरीके से घुल गया, मतलब पूरी तरीके से घुल गया, मतलब पूरी तरीके से आयनित हो गया, मतलब दो Na plus मिल जाएंगे, एक कार्बोनेट आयन मिल जाएगा, तो सोडियम आयन कार्बोनेट आयन की मोलर सांद्रताएं क्रमशः होगी। एक सिंपल प्रश्न है, लेकिन साथ में कॉन्सेप्ट भी लेकर आया है, तो अच्छे से। और यार देखो ध्यान से, अपनी ये क्लास चलते चलते बेटा लगभग लगभग एक घंटा हो चुका है यार, आपने 500 लाइक भी नहीं करे यार इस क्लास को यार, जिसमें आपके लिए बढ़िया से हम यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए यहाँ पे क्लासेस लेकर आ रहे हैं, और आप हो कि कुछ कर ही नहीं रहे हो यार। जब तक लाइक नहीं होएंगे बेटा जी मजा नहीं आएगा, मैं इससे आगे वाले प्रश्न पे नहीं बढ़ूंगा। बढ़िया से लाइक कीजिए यार, अच्छे से सेशन को देखिए, अच्छे से सारी चीजें क्लियर कीजिए। हाँ जी, बढ़िया से सब चीजों को पढ़ो, अच्छे से लगाओ, सब क्वेश्चन को समझो, अच्छे से तुम्हारा सिलेक्शन होएगा। अगर तुमने सोचा है ना कि यार मेरे को तो बचपन का सपना था, बचपन का सपना डॉक्टर है बनना, तो सपने को पूरा करने के लिए जो मेहनत चाहिए ना, आज वो मेहनत मैं तुमसे मांगता हूं यार। आज आपका एक त्याग देखना है मेरे को कि आप आईपीएल छोड़कर को अभी पढ़ाई पर आओ, अभी आप आईपीएल छोड़ करके पढ़ाई पर आइए, क्योंकि आपके लिए सीधी यहां पे काम की बातें चल रही है। हाँ, क्वेश्चन देखो, हमें ये दिया गया है कि Na2CO3 को हमने जल में डाला तो ये पूर्णतया आयनित हो गया, मतलब दो Na plus मिल गए, एक कार्बोनेट आयन हमारे पास मिल गया। अच्छा जी, तो हमें मोलर सांद्रताएं ज्ञात करनी, तो सांद्रता सांद्रता के आसपास बात कर रहा है, कैपिटल एम कैपिटल एम मतलब मोलर सांद्रता, तो मोलरता ज्ञात कर लेते हैं पहले हम। मोलरता ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, विलेय के मोलों की संख्या, विलेय कितना है 25.3, तो 25.3 ये विलेय का ग्राम में भार बटे इसका अणुभार, अणुभार कितना दे रखा है इसने 106 दे रखा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये तो विलेय के मोल आ गए बटे विलयन का आयतन 250 गुणा हजार, ठीक है, क्योंकि एमएल में कन्वर्ट करना था, लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, चार बार कट जाएगा, ठीक है। मोलरता हमारे पास आ जाएगी, मोलरता हमारे पास जब इस आप राशि को आप हल करेंगे ना बेटा, 25.3 गुणे चार बटे 106, इसको हल करेंगे तो यह मान, यह मान आपके निकल करके आएगा बेटा, यह मान निकल करके आएगा आपके पास 0.955 मोलर, ये आया। अब ये तो हमारे पास मोलरता आई, अब हमें क्या निकालना है, हमें Na plus की सांद्रता निकालनी है, हमें Na plus की सांद्रता ज्ञात करनी है।
तो यार यहां पर जस्ट डबल हो रहा है, तो यहां पर एक मोल से दो मोल बन रहे हैं, हाँ है ना। तो क्या यहां पर अगर मोल डबल हो जाएंगे तो फिर मोलरता भी तो चेंज हो जाएगी ना, तो ट्वाइस हो जाएगी, डबल हो जाएगी 0.955, ठीक है। तो दो से गुणा करने के बाद फिर आपका आंसर आएगा one point nine zero nine one zero molar. और कार्बोनेट, एक मोल से एक मोल कार्बोनेट आयन हमें प्राप्त हो रहे हैं, एक मोल से एक मोल कार्बोनेट आयन हमें प्राप्त हो रहे हैं, अर्थात जो ये है वही ये है। तो यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया भैया जी? इस क्वेश्चन का आंसर हो गया बी फॉर बनारस। समझ में आया? क्लियर हुआ? ओके, कोई ऐसा बुक बता दीजिए। अरे भैया अभी कुछ बुक वुक मत खरीद, तू क्या कर, ये जो मैंने PYQ सीरीज करवा रहा हूं मैं यूट्यूब पर, इनको पढ़ ले, इनके क्वेश्चन लगा ले, पिछले 20 सालों के PYQ तो लगा लेगा, तो तेरे को कोई एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। थ्योरी पढ़, कोई एक्स्ट्रा खर्चा मत कर अपना, ठीक है? ओके, कोई खर्चा मत कर अभी, इससे बढ़िया है तो थ्योरी पढ़ तेरी बढ़िया से और क्वेश्चंस लगा, कॉन्सेप्ट को समझ, और कुछ काम नहीं आएगा तेरे। तो बुक खरीदेगा, उसको 10 दिन लगाएगा, फिर सब भूल जाएगा, ठीक? ओके, जिससे रट्टा मार लें प्लीज, रट्टा मारने, रट्टा मार लें भाई, रट्टा से तो कुछ भी नहीं हो पाएगा, ठीक। अगला प्रश्न, हाँ जी, सुक्रोज का 68.5 जल को 1000 ग्राम में घोल करके सुक्रोज का विलयन बनाया गया, प्राप्त विलयन का हिमांक होगा। सरल सा प्रश्न है, बिल्कुल ही सरल सा प्रश्न है, सिंपल सा प्रश्न है, अच्छा सा प्रश्न है, कर लोगे यार, वेरी गुड यार, बच्चों ने बढ़िया से अपना जज्बा दिखाया और 500 के ऊपर लाइक्स पहुंचा दिए। Thank you बच्चों, thank you. हाँ जी सर, इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दीजिए यार। देखो तुम्हारे जो सीक्वेंस में मैं चैप्टर लेकर आ रहा हूँ ना, पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही लेकर आ रहा हूँ मैं, आपको कोई एक्स्ट्रा अजीब से कोई चैप्टर नहीं ला रहा हूँ। पहले मैं सीक्वेंस में, मैंने ऑर्गेनिक में पहले शुरुआती 4 चैप्टर करवाए, फिर इनऑर्गेनिक के इंपॉर्टेंट चैप्टर करवाए, अब फिजिकल के करवा रहा हूँ, मोल करवा चुका हूँ, विलयन करवा चुका हूँ, इसके बाद अगला चैप्टर है जो भी बहुत इंपॉर्टेंट है वो करवाऊंगा। तो तुम पढ़ते रहो, चीज़ों को पढ़ते रहो, सही तरीके से आगे बढ़ोगे तो कहीं ना कहीं सही ग्रोथ करोगे बेटा, ठीक। इस क्वेश्चन को देखो यार, हमें दे रखा है विलयन का हिमांक होगा, तो डेल्टा टी एफ ज्ञात करना है। कि मोलर द्रव्यमान दे रखा है, सब दे रखा है, जल का हिमांक दे रखा है 1.86 दे रखा है, ठीक है। मोललता कैसे ज्ञात करते हैं, ग्राम में भार 68.5। अच्छा, सुक्रोज, सुक्रोज का अणुसूत्र क्या होता है बेटा, हमने पहले भी सुक, सुक्रोज का अणु, अच्छा दे रखा है इसने, ग्राम में भार बटे अणुभार, ठीक है, ग्राम में भार बटे अणुभार, मोल निकल गए, मोल बटे मोललता के सूत्र में क्या आता है, विलायक का भार, विलायक का भार कितना है, हजार ग्राम, हजार ग्राम, ठीक है।
जल ग्राम में भार आ गया हजार ग्राम, ठीक है, ग्राम ऊपर हजार से हजार छम छम, ठीक है। तो टीएफ का मान यहाँ पे हल कर लेना, टीएफ का मान यहाँ पे हल करोगे, 342 का जस्ट दुगना क्या होता है, 342 का दुगना बेटा यही होएगा, ठीक है, आज छह सौ पिचासी के लगभग छह सौ चौरासी हो जाएगा, पॉइंट हटा दे, लगभग लगभग में यहाँ 10 लगा दे, ठीक है, तो ये 2 इसका दुगना कर दे, ठीक है, और इसका दुगना जैसे तू करेगा ना, यहाँ पर दुगना करेगा तो कितना हो जाएगा, ये 12 हासिल लगा 1, 16 और 1 हो जाएगा 17, हासिल लगा 1, यहाँ हो जाएगा 3 बटे दस, ये हो जाएगा आपके पास पॉइंट सेवन, ये हो जाएगा आपके पास दशमलव, अच्छा जीरो दशमलव तीन सात दो डिग्री सेल्सियस। ये क्या होगा, हिमांक में कमी आ जाएगी, कमी आ जाएगी तो माइनस आ जाएगा, बस खत्म। इसी के साथ इसका आंसर हो जाएगा अपने पास ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? सिंपल कैलकुलेशन है, अच्छे से कर सकते हो, थोड़ा सा दिमाग में कैलकुलेशन सोल्व करनी हो जाएगा। देखो मैंने देखा यार इसका डबल बन रहा था, देखो 342 का जस्ट डबल होता है तीन सौ चौरासी, छह सौ चौरासी। अब यार काट सकते हैं ना दो बार, तो दो से इससे गुणा कर दिया, फिर दशम, फिर यहाँ पर ये बच गया था 10, दशमलव हटाया नीचे 10 लगाया, सोल्व कर लिया, आ गया आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, आज का लास्ट प्रश्न, आज की क्लास का अंतिम प्रश्न बच्चों, एक आयनिक यौगिक ऐसा दे रखा है जिसकी मोललता इतनी है, इसका माइनस में इतना हिमीभूत होता है, हिमीभूत मतलब इसका हिमांक में अवनमन होता है। आयनों की संख्या जो कि एक मोल आयनिक यौगिक के पानी में घुलना पर पैदा होगी वो होगी, कितने आयन मिलेंगे, मतलब आयनों की संख्या हमारे वोंट ऑफ गुणांक को ही बताती है, तो हमें वोंट ऑफ गुणांक ज्ञात करना है। तो हमें क्वेश्चन वापस से बोला गया है डेल्टा टी एफ बराबर हम जानते हैं आई गुणा के एफ गुणा एम होता है, तो हम डेल्टा टी एफ कमी कितनी हुई, माइनस, अच्छा माइनस माइनस तो क्या लगाते हैं हम सूत्र में, ठीक है, यहाँ पर दे रखा है 0.007, तीन डिजिट तक ले लो, ठीक, ओके। आई का मान ज्ञात करना है, के एफ का मान कितना दे रखा है 1.86। देखो इसमें हमने कुछ मिलाया, जल का तो हिमांक वही रहा ना बेटा जी, अवनमन स्थिरांक तो वही रहा, ठीक, ओके। और फिर यहाँ पर मोललता कितनी दे रखी है 0.002, इसको हल कीजिएगा आई का मान आ जाएगा, इसको हल कीजिएगा आई का मान आ जाएगा, और आई का मान आपको मिल गया तो फिर काम हो जाएगा, ठीक है, आई का मान आपको मिल गया तो काम हो जाएगा, ये आई ही हमको ज्ञात करना है।
ये आई हमको ज्ञात करना है। हेलो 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 हेलो, और देखो ध्यान से, अगर थोड़ा कोऑर्डिनेशन पढ़ रखा हो ना बेटा, ये N H three whole five, ठीक है, कोबाल्ट, यहाँ पर कोबाल्ट, कोबाल्ट वाला ये संकुल है, कोबाल्ट आमतौर पर समन्वय संख्या छः वाले संकुल बनाता है, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं एक एन ओ टू को अंदर डाल दूं तो एक सी एल मेरा बाहर हो जाएगा, तो यार कम से कम दो आयन देगा, एक पूरा धनायन ये, एक ऋणायन ये, दो आयन आ जाएगा, लगभग लगभग डी के आसपास आंसर। एक बार सोल्व करना, एक बार सोल्व कर लेना बेटा, क्या पता ज्यादा ही मिल जाए, एक बार सोल्व जरूर कर लेना, ठीक है, ओके। इस कैलकुलेशन को हल करोगे उसी के हिसाब से आंसर आएगा, इस कैलकुलेशन को हल कर लेना उसी के हिसाब से आंसर आएगा, ठीक है, ओके। तो ये थे बच्चे आज के प्रश्न, ये थे आज के प्रश्न। अब ये बाकी प्रश्न आप घर पे कीजिएगा, 2006, 2005 तक, 2005 तक के प्रश्न है बेटा, जिनको आप घर पे ट्राई कीजिएगा, ये आपके होमवर्क में आ जाएंगे। क्लियर है बच्चों? तो यार आप सभी बच्चे सारी चीजें क्लियर कर चुके हैं, बढ़िया समझ चुके हैं, ये आपके लिए होमवर्क है, यहां तक मैंने करवा दिए बढ़िया से। अब आप अच्छे से थोड़ा सा खाना वाना खा लीजिए बढ़िया से अच्छे से, और फिर पढ़ाई करने लग जाइए। तो आई होप आप सभी को ये क्लास काफी अच्छी लगी होगी। आप बच्चे बढ़िया से मेहनत कर रहे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, और जितने भी आपके मार्ग में जो रुकावटें आ रही हैं उनसे थोड़ा आप ध्यान हटा रहे हैं। बहुत अच्छा है यार, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक, तो एच के जी, हाँ जी बेटा, गुड इवनिंग, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं बच्चों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक यू.